नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। लेकर हाजिर हूँ फिर से अपने चैनल पर ढेर सारी आसान और शानदार किचन tips and tricks. ये किचन tips and tricks आपके बहुत सारे कामों को आसान बनाएंगे, आपकी बहुत सारी बचत भी कराएंगे। तो चलिए देखते हैं आज की अपनी सबसे पहली टिप। हमारी आज की जो सबसे पहली टिप है स्वेटर को लेकर है। हम सभी आजकल वूलन कपड़े पहन रहे हैं क्योंकि सर्दियों का मौसम चल रहा है। ये जो वूलन कपड़े होते हैं, अगर हम इन्हें पहनकर लेट जाएं, सो जाएं, तो इनमें इस तरह के रोएं यानी कि लिंट उभर जाते हैं। कैसा भी वूलन कपड़ा आप मार्केट से खरीद कर लाइए, रोएं की समस्या तो होती ही होती है। इसके लिए बहुत अच्छा सा उपाय बता रही हूँ कि आपको लेना है इस तरह का टेप। टेप आप ट्रांसपेरेंट वाला भी ले सकते हैं। बस टेप को हाथों पर इस तरह से आपको रोल करना है कि जिससे जो इसका गम वाला हिस्सा है वो बाहर की साइड रहे। और गम वाले हिस्से को जैसे ही आप लिंट पर रखकर हाथों को खींचेंगे, बार बार उठाएंगे, तो आप देखेंगे लिंट जो होता है, जो रोएं होते हैं, वो हमारे टेप पर चिपक जाते हैं। तो अगर किसी कपड़े पर आपको भी लिंट पर बहुत ज़्यादा समस्या है, आप उस कपड़े को पहन नहीं पा रहे हैं, तो इस तरह से टेप से रोएं को हटा सकते हैं। आइए देखते हैं आज की नेक्स्ट टिप। नेक्स्ट टिप है हमारी गैस कुकटॉप को लेकर। हम लेडीज़ अपने गैस कुकटॉप को डेली या फिर दिन भर में 1 से 2 बार तो क्लीन करते ही करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे जो गैस कुकटॉप की शाइन होती है कभी-कभी बहुत डल सी लगती है, स्पेशली ये जो स्टील वाले कुकटॉप होते हैं इनकी। तो ये जो स्टील वाले कुकटॉप होते हैं इनकी क्लीनिंग के लिए बहुत अच्छा सा उपाय शेयर कर रही हूँ। ये काम आपको वीक में एक दिन करना है। ये काम आपको करना है किसी भी दिन जब भी आपका दिल करे तो आप ले लीजिए थोड़ा सा शेविंग फोम। ये जो शेविंग फोम हमारे हस्बैंड लोग शेविंग करते हैं, ये वही शेविंग फोम है। शेविंग फोम को अपने गैस कुकटॉप पर थोड़ा सा स्प्रेड कर दीजिए और उसके बाद से हमें लेना है एक पॉलीथीन। कोई सा भी पॉलीथीन, जो सब्जियां रखने का पॉलीथीन होता है वो पॉलीथीन ले लीजिए और उस पॉलीथीन से आपको इस शेविंग जेल को अच्छे से पूरे कुकटॉप पर फैला लेना है। ध्यान रखें कि ये काम हम पॉलीथीन से करेंगे और ये जो शेविंग फोम है इसको थोड़ी देर तक हमें इस तरह से रब करते रहना है। जो फोम है वो अपना काम बहुत अच्छे से करता है और इस शेविंग फोम से क्या होता है, हमारे जो ये स्टील के कुकटॉप होते हैं इन पर बहुत अच्छी सी शाइन आती है। ये इतना ज़्यादा ग्लो करने लगते हैं, आपको इसका रिजल्ट खुद हैरान कर देगा। जब आप इसको अच्छे से रब कर लीजिए, 2 से 3 मिनट रब करिए और उसके बाद से अच्छे से किसी साफ सूती कपड़े को गीला करिए और उस कपड़े से सारे शेविंग फोम को रब करके हटा दीजिए। बस 1 से 2 बार क्लीन करते ही आप देखेंगे कि आपका जो गैस कुकटॉप है वो बहुत अच्छे से शाइन करने लगा है। इसमें अगर कहीं पर कोई गंदगी है, कोई चिकनाई जमा हो रखी है तो वो भी निकल जाती है। ये देखिए मैंने इसको क्लीन किया है 2 बार नॉर्मल पानी वाले कपड़े से और आप देख रहे हैं कि हमारा जो कुक टॉप है वो कितना बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से शाइन करने लगा है। तो वीक में एक बार करते हैं और अपने गैस कुक टॉप को खराब होने से बचाते हैं। तो चलिए दोस्तों, टिप कैसी लगी कमेंट करके बताते रहिएगा। नेक्स्ट टिप है हमारी सॉक्स को लेकर। सॉक्स आपको कोई सा भी लेना है, नया पुराना कोई फटा हुआ भी तो भी बड़े आराम से ये हमारा वर्क करेगा। तो मैंने यहाँ पर एक सॉक्स लिया है। सॉक्स में हमें डालना है थोड़ा सा नमक। जी हाँ, सेंधा नमक अगर है तो बहुत अच्छी बात है। मेरे पास भी जैसे सेंधा नमक की ये बड़ी सी डली थी तो मैं इस डली का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास पाउडर सेंधा नमक है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सेंधा नमक थोड़ा सा जमा हुआ है, मैं इसको सॉक्स में डाल देती हूँ। अब इसके बाद से जो दूसरी चीज़ हमें चाहिए वो है एसेंशियल ऑयल, यानी कि जैसे मैंने लिया है लेमन ग्रास का एसेंशियल ऑयल। आपके पास जो भी हो वो आप ले सकते हैं, नहीं है तो आप परफ्यूम भी ले सकते हैं, पर परफ्यूम 1 से 2 दिन में ही उड़ जाता है, लेकिन जो एसेंशियल ऑयल होते हैं वो काफ़ी दिनों तक चलते हैं। सेंधा नमक के ऊपर 2 से 3 बूंद एसेंशियल ऑयल की डालिए और सॉक्स को इस तरह से आगे से मोड़ करके एक पोटली नुमा शेप दे दीजिए। इस पोटली को लेकर चलते हैं अपने कपड़ों के पास। हमारे कबर्ड में जो कपड़े रखे होते हैं उनमें नमी की समस्या या फिर पूरे कपड़ों से स्मेल आने की समस्या होती है, अलमीरा से कभी कभी बहुत अलग टाइप की स्मेल आती है। तो इस नमक की पोटली को बनाकर आप रख लीजिए। आप देखेंगे कि कपड़ों में किसी तरह कोई स्मेल नहीं है। अलमारी में अगर आपकी नमी की समस्या है, सीलन की समस्या है, वो दूर हो जाती है। कपड़ों में एक बहुत ही बढ़िया सी भीनी भीनी स्मेल बनी होती है, क्योंकि जो हमने एसेंशियल ऑयल डाला है वो नमक के साथ मिलकर बहुत अच्छे से काम करता है। ये टिप है लहसुन को स्टोर करने को लेकर। लहसुन को जब भी हम पील कर लेते हैं अच्छे से तो हम क्या करते हैं कि इसको फ्रिज में स्टोर करते हैं, लेकिन जब हम इसे नॉर्मल तरीके से स्टोर करते हैं तो होता ये है कि लहसुन बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो लहसुन को स्टोर करने के लिए एक अच्छा सा आइडिया है कि आप ले लीजिए एक एयर टाइट डिब्बा और इसमें ले लीजिए थोड़ा सा सूखा आटा, वही आटा जिसकी हम रोटियां बनाते हैं। सूखा आटा लेना है, थोड़ा सा स्प्रिंकल करना है। उसके बाद से ले लीजिए एक टिश्यू पेपर। अगर आपके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो आप कोई सा सूती कपड़ा भी बिछा सकते हैं। अब इसके ऊपर हमारी जो लहसुन की कलियां हैं छिली हुई उनको डाल दीजिए और बस डब्बे का ढक्कन लगाकर इसको रख दीजिए फ्रिज में। ये जो डिब्बा है महीनों तक इसका लहसुन खराब नहीं होगा। इस तरीके से लहसुन को आप स्टोर कर सकते हैं महीनों के लिए और लहसुन बिल्कुल फ्रेश बना होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। हमारी आज की जो नेक्स्ट टिप है दोस्तों वो सब्जियों को लेकर है। हरी सब्जियां आजकल मार्केट में खूब आती हैं। कभी हम पालक ला रहे हैं, कभी बथुआ, कभी मेथी। और कई बार ऐसा होता है कि हम ले तो आए पर हम इसको टाइम से बना नहीं पाते, या फिर हम सोचते हैं कि फ्रिज में इसको 4-5 दिन स्टोर करें, लेकिन क्या होता है कि सब्जियों का जो क्रंच होता है वो ख़त्म हो जाता है। सब्जियां एकदम सोगी सी हो जाती हैं और जब हम इसको बनाने की कोशिश करते हैं तो पत्तियां बिल्कुल एकदम मुरझाई सी रहती हैं। अगर आप चाहते हैं कि पत्तियां बिल्कुल ग्रीन रहें, पत्तियों में क्रंचीनेस रहे, ये एकदम फ्रेश बनी रहे, तो इसके लिए एक अच्छा सा उपाय शेयर करती हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी हरी पत्तियों में से जो पीली पत्तियां हैं उनको छांटकर अलग कर लीजिए। सब्जियों को स्टोर करने के लिए सबसे पहला तरीका यही होता है कि उनमें से सड़े गले पत्तों को छांट लिया जाए। जो मोटे पत्ते हैं जो आपको इस्तेमाल नहीं करने हैं उनको भी आप हटा सकते हैं।
उसके बाद से आपको लेना है फॉइल पेपर का थोड़ा बड़ा सा टुकड़ा। फॉइल पेपर को लेने के बाद सब्जी को इस पर इस तरीके से रखिए, मैंने डंठल भी हटा दिए हैं। और इसके बाद से फॉइल पेपर को हम ऐसे रोल करेंगे जिससे इसकी एक पोटली सी बन जाए, जिससे हरी पत्ती अच्छे से कवर हो जाए। तो यहाँ पर मैंने पाव भर पालक को अच्छे से रैप कर दिया है। फॉइल पेपर ये जो है ये हमारा नेक्स्ट टाइम भी यूज़ आ सकता है अगर हम इसको ढंग से स्टोर करके रखें और पत्तियों इसको अच्छे से स्टोर करें तो। अब ये जो पोटली है इसको आप फ्रिज में रखिए और फ्रिज में रखने के बाद आप इसको रख कर छोड़ दीजिए। ये जो पत्तियां हैं 5 से 6 दिनों तक ख़राब नहीं होती हैं, इनका क्रंच बना होता है। तो इस तरीके से नेक्स्ट टाइम फ्रिज में पत्तियों को स्टोर करके देख लीजिएगा। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। इस तरह के फॉइल पेपर के जो गोले होते हैं, अब जैसे मैंने सब्जी स्टोर करी तो फॉइल पेपर निकलते हैं, उनको मैं क्या करती हूँ, गोले बनाकर इस तरह से हमारे जो नाइफ या सीजर की धार है उनको हम तेज कर सकते हैं। उन फॉइल पेपर्स को फेंके नहीं, या फिर जैसे हमने बच्चों के टिफिन में रखा है, रोटियों के नीचे रखा है, तो उन फॉइल पेपर्स के गोले बना बनाकर आप कैंची से इसको कट कर लीजिए। इससे हमारे जो सीजर्स होते हैं, जो ब्लंट पड़े होते हैं, उनकी धार तेज होती है। तो फॉइल पेपर के एक नहीं दो दो इस्तेमाल हम कर सकते हैं। और बस इस तरीके से हमारी कैंची और नाइफ की धार भी तेज होती है, साथ ही हमारे पैसों की भी बचत होती है। देखते हैं अपनी आज की लास्ट टिप। हमारी आज की जो लास्ट टिप है दोस्तों, वो कालीन और कारपेट को लेकर है। जब हम कालीन या कारपेट इस तरह की चीज़ें बिछाते हैं तो कभी कभी होता यह है कि इनमें धूल गंदगी सब जमा होती रहती है और ज़रूरी नहीं है कि हर घर में वैक्यूम क्लीनर हो, क्योंकि इनकी क्लीनिंग वैक्यूम क्लीनर से ही होती है या फिर इन्हें हम ड्राई वॉश के लिए दें तो फालतू खर्चा बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो जब भी आपको कारपेट की क्लीनिंग करनी हो, आपको लगता है कि आपको इसको ड्राई क्लीन करना है, तो आप ले लीजिए एक पुराना कॉम्ब, कोई से भी कंघी पुराना कॉम्ब चलेगा। और उसके बाद से इस कॉम्ब से हमें क्या करना है वो भी देखते हैं। आप इस कारपेट पर क्या होता है, छोटे छोटे बाल चिपक जाते हैं, कुछ ऐसे रेशे वगैरह होते हैं, कुछ धूल वगैरह वाली चीज़ें होती हैं। कंघी से लेकर इसको इस तरीके से हल्के हल्के से झाड़ दीजिए पूरे कारपेट को। जब आप कंघी से झाड़ेंगे तो आप देखेंगे इसमें जो एक्स्ट्रा बाल हैं, रेशे हैं, वो फंस जाते हैं। साथ ही अगर धूल गंदगी है वो भी उड़कर निकल जाती है। इस तरीके से एक सिंपल तरीके से हम अपने कारपेट या फिर कालीन वगैरह की क्लीनिंग कर सकते हैं। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। मिलेंगे मेरे नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.